बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम students. Today the topic of our discussion is Funaria from the outline bryophytes. Bryophyta division की तीन क्लासेस हैं, Hepaticopsida, Anthocerotopsida and Bryopsida. Hepaticopsida के मेंबर्स को लीवरवर्ट्स कहते हैं और उसमें हमने टाइप को डिस्कस किया था रिक्सिया। एंथोसिरोटॉप्सिडा के मेंबर्स को हॉर्नवर्ट्स कहते हैं और उसमें हमने एंथोसिरोस को डिस्कस किया था। आज हमने इसकी थर्ड क्लास ब्रायोप्सिडा को डिस्कस करना है जिसमें टाइप है Funaria. ब्रायोप्सिडा के मेंबर्स को मॉसेस कहा जाता है और आज जो हम टाइप इसमें पढ़ेंगे Funaria, इसकी सिस्टमेटिक पोजीशन है कि डिवीजन ब्रायोफाइटा से ये बिलोंग करता है, class Bryopsida, order Funariales, family Funariaceae and genus is Funaria. तो ये इसके जो एडवांस्ड क्लास है ब्रायोप्सिडा मॉसेस, इसको हम डिस्कस करते हैं कि ये कहाँ पाया जाता है Funaria. It is a terrestrial moss. It grows in the form of bright green velvety patches in shady and damp places. जैसा कि तमाम ब्रायोफाइट्स शेड लवर्स हैं, मॉइस्ट प्लेसेस पे, डैम्प प्लेसेस पे ये ग्रो करते हैं, तो Funaria भी शेडी एंड मॉइस्ट प्लेसेस पे ग्रो करता है। ब्राइट ग्रीन कलर का ये पैचेस की फॉर्म में ग्रो करता है और इसमें जो स्पीशीज़ हैं Funaria की 117 स्पीशीज़ जो हैं वो रिपोर्ट की गई हैं, जिसमें Funaria हाइग्रोमेट्रिका जो है वो कॉमनली पाया जाता है and it is world wide in distribution. It grows well on burnt soil. It grows best in the presence of calcium, potassium, nitrogen and phosphorus. ऐसी सॉइल जिसमें कैल्शियम, पोटाशियम, नाइट्रोजन और फास्फोरस ज़्यादा पाए जाएँ, उस सॉइल में ये ज़्यादा ग्रो करते हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं Funaria जब नेचुरली फॉर्म में ग्रो करता है तो किस तरह से नज़र आता है। आप देख रहे हैं कि नीचे सबस्ट्रेटम है और उसके ऊपर आप ये लीफी पार्ट इसका देख रहे हैं। लीफी पार्ट जो है ये इसका ये इसका गैमीटोफाइट है, ठीक है। नीचे इसके राइजाइड्स ग्रो करते हैं और ये इसका लीफी पार्ट गैमीटोफाइट का है और गैमीटोफाइट के ऊपर स्पोरोफाइट दिखाया गया है। गैमीटोफाइट के ऊपर डिपेंडेंट होता है स्पोरोफाइट। तो ये स्पोरोफाइट जो है इसके तीन पार्ट्स होते हैं। बे, बेसल पार्ट होता है फुट, फिर ये इलोंगेटेड पार्ट जो है ये है सीटा और उसके ऊपर जो है ये स्वोलन पार्ट ये है कैप्सूल। तो ये तीन पार्ट्स पर मुश्तमिल स्पोरोफाइट या स्पोरोगोनियम है, फुट, सीटा एंड कैप्सूल, ठीक है। ये स्पोरोफाइट है या स्पोरोगोनियम जिसे कहते हैं in the case of bryophytes. और नीचे जो लीफी पार्ट नज़र आ रहा है और उसके साथ राइजाइड्स हैं, ये इसका गैमीटोफाइट है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि राइजाइड्स और ये ऊपर इसका जो लीफी पार्ट है। और Funaria जो है ये मोनोइशियस है, मींस इसमें male and female reproductive organ एक ही प्लांट के ऊपर होते हैं, यहाँ ब्रांचेस डिफरेंट होती हैं।
एक ये देखें, ये जो ब्रांच है ये मेल ब्रांच है, ठीक है, मेल प्लांट लिखा हुआ है, आप इसको मेल ब्रांच लिखेंगे। प्लांट एक ही है, उसके ऊपर ये ब्रांच जो है ये मेल ब्रांच है और दूसरी ब्रांच जो है ये फीमेल ब्रांच है। मेल ब्रांच के ऊपर मेल सेक्स ऑर्गन डेवलप होते हैं और फीमेल ब्रांच के ऊपर फीमेल सेक्स ऑर्गन, और उसके बाद फिर फर्टिलाइजेशन के बाद यहीं फीमेल ब्रांच के ऊपर ही स्पोरोफाइट या स्पोरोगोनियम जो है वो ग्रो होता है। वेजिटेटिव स्ट्रक्चर की हम बात करेंगे। गैमीटोफाइट जो कि डोमिनेंट जनरेशन है तमाम ब्रायोफाइट्स में, इसका जो स्ट्रक्चर है it is composed of protonema and gametophore. Protonema and gametophore दो पार्ट्स पे मुश्तमिल है ये। प्रोटोनीमा जो पार्ट है इसका वो प्रोस्ट्रेट पार्ट है, हॉरिजॉन्टली ग्रो करता है, मीन्स सबस्ट्रेटम के साथ साथ ग्रो करता है। ग्रीन है, ब्रांच्ड फिलामेंटस स्ट्रक्चर है और इसके ऊपर फिर इरेक्ट ब्रांचेस जो हैं वो अराइज होती हैं, जो कि लीफी हमें शूट्स नज़र आई हैं जिनको गैमीटोफोर कहा जाता है। प्रोटोनीमा जो कि हमने कहा कि प्रोस्ट्रेट पार्ट है वो शॉर्ट लिव्ड होता है, ठीक है। यहाँ पर प्रोस्ट्रेट पार्ट इसका पहले होता है बेसल, जो कि प्रोटोनीमा कहलाता है, वो शॉर्ट लिव्ड होता है और उसके साथ ये जो लीफी एक्सिस इसके नज़र आ रहा है, शूट सी और ये लीफ लीफी पार्ट, ये इसका क्या होता है, ये इसका होता है गैमीटोफोर। जो एडल्ट प्लांट है उसमें गैमीटोफोर ही होता है सिर्फ, प्रोटोनीमा क्योंकि शॉर्ट लिव्ड है तो वो डिकम्पोज हो जाता है। गैमीटोफोर जो है ये पूरा उसका समझे गैमीटोफाइट बनाता है, जिसमें हम कहें कि ये डिफ्रेंशिएटेड होता है इनटू शूट लाइक स्टेम, हम कहें कि स्टेम होती है इसमें, और फिर इसमें लीव्स नज़र आ रहे हैं हमें, और बेसल पार्ट पे इसके राइजाइड्स होते हैं जो कि सबस्ट्रेटम में ग्रो करते हैं। इनकी टिप्स के ऊपर सेक्स ऑर्गन्स होते हैं एट their एपिसिस, एपिक्स पे, और फिर ये कि rhizoids anchor it into the soil, rhizoids इसके बेसल पार्ट पे होते हैं और इस गैमीटोफोर को एंकर करते हैं, सपोर्ट देते हैं, सॉइल के साथ इसको अटैच करते हैं। उसके अलावा ये राइजाइड्स क्या करते हैं, ये मॉइस्चर को एब्जॉर्ब करते हैं सॉइल में से, न्यूट्रिएंट्स को एब्जॉर्ब करते हैं और इस गैमीटोफोर को या गैमीटोफाइट को प्रोवाइड करते हैं। अब इसके ऊपर जो लीव्स होते हैं, बेसल पार्ट पे तो राइजाइड्स हैं और अपर पार्ट पे इसकी शॉर्ट स्टेम है और साथ में उसके लीव्स हैं। लीव्स इसके छोटे छोटे से होते हैं, ओवेट शेप के होते हैं, थोड़े से ओवाइड ओवल शेप के, सेसाइल होते हैं। मीन मीन्स ये कि इन लीव्स की कोई स्टॉक नहीं होती, कोई डंडी नहीं होती, ठीक है, विदाउट स्टॉक होते हैं, बग़ैर डंडी के होते हैं, डायरेक्टली अटैच्ड होते हैं with the stem, that is why they are called sessile. Green colour के होते हैं। अब लीव्स फिर दो तरह के हैं, कुछ लीव्स होते हैं जो कलरलेस हैं और कुछ जो हैं वो ग्रीन होते हैं। जो कलरलेस लीव्स होते हैं उनको स्केल लीव्स कहा जाता है, ठीक है, स्केल लाइक ही होते हैं और they are found on the prostrate branches and on the lower portion of the erect branches. या तो ये सिर्फ प्रोस्ट्रेट ब्रांचेस पे होते हैं जो हॉरिजॉन्टली ग्रो कर रही होती हैं, या फिर जो गैमीटोफोर है उसकी बेसल पार्ट पे ये स्केल लाइक लीव्स होते हैं जो कि कलरलेस हैं। बाकी जो ग्रीन कलर के लीव्स होते हैं उनको कहा जाता है फॉलिएज लीव्स। वो साइज़ में थोड़े बड़े होते हैं स्केल लीव्स से और ये इरेक्ट पोर्शन या इरेक्ट ब्रांच के ऊपर ग्रो करते हैं, स्पाइरली अरेंज होते हैं। मींस जो इसकी ये स्टेम होती है उसके गिर्द पूरा एक स्पाइरल दायरा सा बनाते हैं, हर तरफ से ये ग्रो कर रहे होते हैं स्पाइरली, तो इनकी अरेंजमेंट स्पाइरल होती है और ये फॉलिएज लीव्स कहलाते हैं, ग्रीन कलर के होते हैं। The leaves also surround sex organs. These leaves are larger in size and different in shape. कुछ लीव्स सेक्स ऑर्गन्स को प्रोटेक्ट करते हैं या बाहर से उनको सराउंड करते हैं। ऐसे लीव्स जो कि सराउंड कर रहे होते हैं सेक्स ऑर्गन्स को, वो साइज़ में बड़े होते हैं और शेप में भी इनसे डिफरेंट होते हैं। रिप्रोडक्शन, वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन भी ये करते हैं और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी करते हैं। वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन में बाय डिके के इनके जो प्रोस्ट्रेट ब्रांचेज होती हैं डाई हो जाती हैं या डिकम्पोज हो जाती हैं और उसके बाद जब ये डिकम्पोज हो जाती हैं then the erect branches grow as the independent plants. कि प्रोस्ट्रेट पार्ट्स जब डिके हो जाते हैं जगह जगह से तो जो इरेक्ट ब्रांचेज हैं वो सेपरेट हो जाती हैं और हर एक इरेक्ट ब्रांच जो है वो एक इंडिपेंडेंट प्लांट बना लेती है। गैमा फॉर्मेशन, जैसे पिछली दो टाइप्स में भी हम पढ़ चुके हैं ब्रायोफाइट्स की कि गैमा कप्स बनते हैं, यहाँ पर भी इस तरह के गैमा कप्स बनते हैं along the mid rib of leaves और at the tips of stem, और ये गैमा कप्स फिर सेपरेट हो जाते हैं और ग्रो कर जाते हैं इनटू अ न्यू प्लांट। फिर इसमें है from fragmentation of protonema. A spore germinates into primary protonema, it breaks up into fragments by death of cells. ये हम इसमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में आगे देखेंगे कि स्पोर जब जर्मिनेट करता है तो वो इनिशियली प्रोटोनीमा बनाता है। तो ऐसा भी होता है कि वो प्रोटोनीमा जो है वो फर्दर ग्रोथ ना करे बल्कि वो उसके फ्रेगमेंट्स हो जाएं। प्रोटोनीमा के फ्रेगमेंट्स हो जाते हैं by the death of the cells के बीच बीच में कुछ सेल्स की डेथ हो गई तो बाकी जो फ्रेगमेंट्स हैं वो अलग हो गए और हर एक फ्रेगमेंट जो है उसके ऊपर बड्स बनना शुरू हो जाते हैं और फिर उसमें से गैमीटोफोर या गैमीटोफाइट जो है वो अराइज हो जाता है। फिर इसमें एपोस्पोरी भी होती है कि डायरेक्टली स्पोरोफाइट के कुछ सेल्स जो हैं वो गैमीटोफाइट बना लेते हैं without the formation of spore, it is called apospory. In some cases the sporophyte tissue is wounded, the wounded part produces a protonema. कि स्पोरोफाइट के कुछ सेल्स या टिश्यूज़ जो हैं वो वुंडेड हो जाते हैं और वो जो वुंडेड पार्ट है वो प्रोटोनीमा बना लेते हैं और उनके ऊपर बड्स ग्रो करती हैं और वो जो बड्स हैं वो ग्रो कर जाती हैं इनटू अ गैमीटोफाइट या गैमीटोफोर जो उसका पार्ट कहलाता है। तो ये जो गैमीटोफाइट बनता है ये क्योंकि स्पोरोफाइट से डायरेक्टली अराइज हो रहा है तो स्पोरोफाइट डिप्लाइड है तो इससे बनने वाला ये गैमीटोफाइट भी डिप्लाइड होगा। हालांकि नेचुरली तौर पे ये जो गैमीटोफाइट होता है ब्रायोफाइट में ये हैप्लाइड होता है जब स्पोर फॉर्मेशन से वो बनता है। विदाउट स्पोर फॉर्मेशन अगर ये डेवलपमेंट इसकी हो रही है from any tissue of the sporophyte तो इस तरह का गैमीटोफाइट जो होगा वो डिप्लाइड होगा और इस तरह की जर्मिनेशन को एपोस्पोरी कहते हैं।
नेक्स्ट हम इसमें देखेंगे सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कैसे होती है। जैसे मैंने आपको बताया कि Funaria जो है ये मोनोइशियस है, मोनो मीन्स वन, कि एक ही प्लांट है उसी के ऊपर मेल ब्रांच भी होती है और फीमेल ब्रांच भी। मेल ब्रांच के ऊपर male reproductive organ antheridium grow करते हैं और फीमेल ब्रांच के ऊपर आर्चिगोनिया जो है वो डेवलप होते हैं। सेपरेट ब्रांचेस पे डेवलप होते हैं, ब्रांचेस की टिप्स पे ये दोनों सेक्स ऑर्गन्स जो हैं ये ग्रो करते हैं। These branches are called gametophores. जैसे हमने पहले बात की कि ये जो इरेक्ट ब्रांचेज हैं इनको गैमीटोफोर कहते हैं, गैमीटोफाइट की ये ब्रांचेज होती हैं। और इन सेक्स ऑर्गन्स के दरमियान कुछ स्टीराइल हेयर लाइक स्ट्रक्चर्स पाए जाते हैं जिन्हें पैराफाइसिस कहा जाता है। स्टीराइल मीन्स जो कि रिप्रोडक्शन में हिस्सा नहीं लेते। अब ये जो पैराफाइसिस होते हैं they are four to six cells high. Height में ये फोर टू सिक्स सेल्स इनकी हाइट होती है एंड वन सेल वाइड, और विड्थ में सिर्फ सिंगल लेयर्ड होते हैं। ये स्टेराइल हेयर लाइक स्ट्रक्चर होते हैं। The paraphysis cells contain chloroplast, इनमें क्लोरोप्लास्ट पाया जाता है। The apical cell of each paraphysis is globose. सबसे ऊपर वाला जो सेल होता है, हमने कहा four to six cells high होते हैं, ऊपर वाला जो सेल होता है पैराफाइसिस का, it is globose shaped. Paraphysis meet over an antheridium to protect it. फिर ये एंथ्रीडियम के ऊपर आके उसको प्रोटेक्ट करते हैं। The paraphysis also hold water by capillary action, so they prevent desiccation. उसके अलावा ये पैराफाइसिस जो हैं ये कैपिलरी एक्शन के ज़रिए वाटर को लेते हैं और डेजिकेशन की सूरत हाल से बचाते हैं। यहाँ पर आप ये स्ट्रक्चर देखें, ये देखें, ये इसमें मेल शूट दिखाई गई है, ठीक है। मैंने बताया कि इसमें मेल ब्रांच अलग होती है और फीमेल ब्रांच सेपरेट होती हैं ब्रांचेस। ये फीमेल ब्रांच है और ये मेल ब्रांच है। मेल ब्रांच के ऊपर जो है ये एंथ्रीडियम ग्रो करते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं किस तरह से ये क्लस्टर्स में ये ग्रो करते हैं। ये एंथ्रीडियम दिखाया गया है, ये भी एंथ्रीडियम है, ये भी एंथ्रीडियम है। हमने कहा कि इनके बीच में कुछ स्टीराइल हेयर लाइक स्ट्रक्चर होते हैं। ये है स्टीराइल हेयर लाइक स्ट्रक्चर जिसको पैराफाइसिस कहते हैं, ठीक है। और फिर मैंने कहा कि ये four to six cells in height होते हैं। हाइट में सिर्फ इसके फोर टू सिक्स सेल्स होते हैं और सबसे ऊपर वाला जो सेल है वो ग्लोबोज शेप का है, आप देख सकते हैं इसका भी, इसका भी। और विड्थ में देखें तो सिर्फ सिंगल लेयर्ड हैं ये। और ये प्रोटेक्शन कुछ हद तक प्रोवाइड करते हैं इन एंथ्रीडिया को। उसके अलावा ये वाटर एब्जॉर्प्शन में भी काफ़ी कारआमद होते हैं। Male branch, the leafy gametophore bearing antheridia is called male branch. Gametophore की वो ब्रांच जिसके ऊपर एंथ्रीडियम ग्रो करते हैं वो उसकी मेल ब्रांच होगी। Antheridia are developed in group at the convex shaped apex of a male branch. The antheridia are intermingled with paraphysis. जैसे अभी आपने देखा कि ये जो एंथ्रीडियम है इनके बीच में कहीं कहीं स्टीराइल हेयर लाइक स्ट्रक्चर हैं which are called paraphysis.
Antheridia are also surrounded by specialized leaves called perigonial leaves. ये आपने बुक में करेक्शन करनी है, यहाँ पर पेरिकीटल लीव्स लिखा हुआ है, वो होती हैं फीमेल ब्रांच के ऊपर। तो यहाँ एंथ्रीडियम, अ, कुछ सराउंड करने वाले जो लीव्स होते हैं वो कहलाते हैं पेरीगोनियल लीव्स। और ये पेरीगोनियल लीव्स जो हैं ये मिलके एक एनवेलप सा बना लेते हैं एंथ्रीडिया के बाहर, और ये एनवेलप कहलाता है पेरीगोनियम। ठीक है, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये एंथ्रीडियल क्लस्टर दिखाया गया है कि मेल ब्रांच की टिप के ऊपर एंथ्रीडिया इस तरह से ग्रो करते हैं और उनके बाहर जो लीव्स होते हैं ये पेरीगोनियल लीव्स होते हैं, और ये कलेक्टिवली एक एनवेलप सा जो बनाते हैं वो कहलाता है पेरीगोनियम। ये आप यहाँ पर ये देख सकते हैं इसके बाहर इस तरह से ये, ये जो लीव्स हैं इनको प्रोटेक्ट करते हैं और कवर करते हैं, और ये पेरीगोनियम कहलाते हैं, पेरीगोनियल लीव्स होते हैं इसमें। स्ट्रक्चर ऑफ एंथ्रीडियम, एक सिंगल एंथ्रीडियम के स्ट्रक्चर की अगर हम बात करें तो ये क्लब शेप्ड है। आप यहाँ पर देख सकते हैं इसकी शेप जो है ये क्लब शेप्ड होता है, नीचे इसकी मल्टी सेलुलर स्टॉक है और ऊपर वाला जो हिस्सा है इसका ये एंथ्रीडियम का हिस्सा है, अ, एंथ्रीडियम बनाता है, जिसमें बाहर वाली इसकी एक सिंगल लेयर जैकेट होती है और अंदर के जो सेल्स हैं ये स्पर्मेटोजिनस सेल्स हैं। ठीक है, यहाँ पर भी आप स्पेलिंग की करेक्शन करेंगे, अंदर इसके स्पर्मेटोजिनस सेल्स होते हैं, बाहर इसकी जैकेट लेयर है, और फिर ये जो स्पर्मेटोजिनस सेल्स हैं ये बाद में, अ, डिफ्रेंशिएट होते हैं और ये फिर एंथेरोजाइड बनाते हैं। उसके अलावा the free distal end of the antheridium is differentiated into cap like structure called operculum, और फिर इसके ऊपर एक, अ, कैप लाइक स्ट्रक्चर बनता है एंथ्रीडियम के ऊपर जिसे ओपरक्यूलम कहते हैं। जब इस, अ, इसके अंदर के जो स्पर्मेटोजिनस सेल्स हैं वो एंथेरोजाइड्स बना लेते हैं और एंथेरोजाइड्स मैच्योर हो जाते हैं, तो फिर इसका जो ऑपरक्यूलम है वो, अ, उसकी डेहिसेंस होती है, वो वहाँ से, अ, ओपन हो जाता है और फिर, अ, जो एंथेरोजाइड्स हैं वो बाहर आ जाते हैं। Female branch, the gametophore bearing archegonia is called female branch. वो गैमीटोफोर या वो ब्रांच जिसके ऊपर आर्चिगोनिया डेवलप होंगे वो फीमेल ब्रांच कहलाएगी, और it arise from the base of the male branch. ये मेल ब्रांच की बेस से अराइज होती है। ठीक है, आप ये देख रहे हैं कि ये मेल ब्रांच है तो इसकी बेस से ये फीमेल ब्रांच जो है ये अराइज हो रही है। इस फीमेल ब्रांच के जो, अ, एपिक्स है वहाँ पर एक फ्लैट, इसकी एपिक्स जो है फ्लैट हो जाती है, इसे रिसेप्टिकल कहते हैं, उसके ऊपर आर्चिगोनिया डेवलप होते हैं और इसके बाहर जो लीव्स होते हैं वो कहलाते हैं पेरिकीटियल लीव्स, और ये मिल के बनाते हैं एक एनवेलप पेरिकीटियम। ठीक है, मेल में हमने कहा था कि उसके जो लीव्स होते हैं एंथ्रीडियम के बाहर वो कहलाते हैं पेरीगोनियल लीव्स और वो मिल के एनवेलप बनाते हैं पेरीगोनियम, जबकि फीमेल आर्चिगोनियम के बाहर जो लीव्स होते हैं वो कहलाते हैं पेरिकीटियल लीव्स और वो मिल के जो एनवेलप बनाते हैं वो कहलाता है perichaetium.
इसमें भी पैराफाइसिस पाए जाते हैं, जैसे एंथ्रीडियम के बीच में स्टीराइल हेयर्स होते हैं, उसी तरह आर्चिगोनियम के बीच में भी ये पैराफाइसिस होते हैं। एक मैच्योर आर्चिगोनियम के स्ट्रक्चर की अगर हम बात करें, स्ट्रक्चर ऑफ आर्चिगोनियम, तो वो फ्लास्क शेप्ड होता है। जैसे पिछली दो टाइप्स में भी हमने पढ़ा कि फ्लास्क शेप्ड आर्चिगोनियम किस तरह का होता है कि it is borne on a short stalk, it has a basal swollen part called venter and an elongated neck. ऊपर वाली जो जिसकी इलोंगेटेड पार्ट है वो इसका नेक है। ये आप देखें, ये दिखाए गए हैं, ये ग्रुप में ग्रो कर रहे हैं आर्चिगोनिया, बीच बीच में इनमें पैराफाइसिस भी हैं और बाहर जो है इनके जो ये लीव्स हैं ये पेरिकीटियल लीव्स हैं, ये मिल के एनवेलप बनाते हैं, पेरिकीटियम कहलाता है। और नीचे इनकी स्टाक है, ठीक है, और ऊपर जो है ये इसका आर्चिगोनियम का स्ट्रक्चर है जिसमें ये इलोंगेटेड पार्ट जो है ये नेक कहलाता है और ये जो बेसल स्वोलन पार्ट है ये कहलाता है वेंटर। ठीक है, यहाँ आप देख सकते हैं ये मैच्योर स्ट्रक्चर दिखाया गया है। ये जो नेक है इसके बाहर के जो सेल्स हैं ये नेक सेल्स, ये आप देखें सिंगल लेयर्ड हैं। ठीक है, यहाँ पर भी सिंगल लेयर है नेक सेल्स की, दूसरी तरफ भी सिंगल लेयर दिखाई हुई है। तो नेक के अराउंड जो सेल्स हैं वो सिंगल लेयर्ड होते हैं, जबकि वेंटर के अराउंड जो सेल्स हैं आप ये देखें वेंटर वॉल दिखाई गई है, तो ये डबल लेयर्ड है, एक लेयर ये है, दूसरी ये है। ठीक है, वेंटर के अराउंड डबल लेयर्ड वॉल होती है, जबकि नेक के अराउंड सिंगल लेयर्ड वॉल होती है। सबसे ऊपर जो है इसके कवर सेल्स होते हैं। फिर नेक के अंदर जो सेल्स होते हैं वो कहलाते हैं नेक कैनाल सेल्स। जैसे आप यहाँ पर देख रहे हैं कि नेक के अंदर के जो सेल्स हैं वो नेक कैनाल सेल्स होते हैं। और नीचे वाला जो बेसल पार्ट वेंटर है, वेंटर में दो सेल्स होते हैं, एक स्मॉल होता है जो कि कहलाता है वेंटर कैनाल सेल ये, और दूसरा लार्ज होता है जो कहलाता है एग। फिर ये वेंटर कैनाल सेल और ऊपर वाले तमाम नेक कैनाल सेल्स ये क्या करते हैं, ये डिसइंटीग्रेट हो जाते हैं और ये म्यूसिलेजनस मैस बना लेते हैं। ठीक है, म्यूसिलेज स्टिकी सब्सटेंस सा बना लेते हैं जिसमें कुछ प्रोटीन्स और कुछ और सब्सटेंसेस पाई जाती हैं। फिर इसके ये जो म्यूसिलेजनस मैस बनाते हैं ये एब्जॉर्ब करते हैं वाटर को, इम्बाइब करते हैं वाटर को, और उसकी वजह से जो प्रेशर क्रिएट होता है उस प्रेशर की वजह से ये जो कवर सेल्स हैं ये ओपन हो जाते हैं, ये म्यूसिलेज जो है ये फ़ौरन से बाहर फ्लो होना शुरू हो जाता है। और ये म्यूसिलेज जो है ये केमोटैक्टिकली, मतलब इसमें जो सब्सटेंसेस केमिकल्स पाए जाते हैं वो अट्रैक्ट करते हैं मेल गैमीट एंथीरोजाइड्स को। एंथीरोजाइड्स मूव करके आते हैं यहाँ और फिर यहाँ से वो डाउनवर्ड मूव करते हैं। उनमें से एक एंथीरोजाइड जो है वो इस एग के साथ फर्टिलाइज करता है और फिर इसको फर्टिलाइजेशन के बाद कन्वर्ट कर देता है जाइगोट में, डिप्लॉइड जाइगोट में।
ठीक है, जाइगोट की फॉर्मेशन हो गई। उसके बाद है formation of calyptra. The zygote enlarges in size. अब जाइगोट जब बन जाता है तो जाइगोट अब वेंटर वाले पार्ट में होता है, वो साइज़ में इंक्रीज़ होना शुरू हो जाता है और वेंटर की पूरी स्पेस को ये फिल कर लेता है। अपने अराउंड वो एक थिक वॉल भी बना लेता है, ठीक है, और उसके बाद वो डिवीजन भी स्टार्ट करता है। The thus venter form protective sheath called calyptra. और वेंटर अपने अराउंड जो प्रोटेक्टिव शीथ बनाता है उसे कैलिप्ट्रा कहते हैं। Calyptra surrounds the developing sporogonium. अब इस जाइगोट की जो डेवलपमेंट होगी उससे बनेगा स्पोरोफाइट या स्पोरोगोनियम। तो ये जो इसने बाहर प्रोटेक्टिव वॉल बनाई है कैलिप्ट्रा, वो कैलिप्ट्रा उस स्पोरोगोनियम को भी सराउंड करेगी। स्पोरोगोनियम और स्पोरोफाइट, ब्रायोफाइट्स में स्पोरोफाइट को स्पोरोगोनियम भी कहते हैं। Spores are produced in it asexually. Meiosis takes place before spore formation. अब जब स्पोर फॉर्मेशन होगी इसमें तो पहले मियोसिस होगी, जिसकी वजह से जो स्पोर्स हैं वो हैप्लाइड हो जाएंगे और हैप्लाइड स्पोर्स से फिर हैप्लाइड गैमेटोफाइट बनेगा। स्ट्रक्चर ऑफ स्पोरोगोनियम। अब ये जो स्पोरोगोनियम है इसका जो स्ट्रक्चर है, जब ये मैच्योर हो जाता है, डेवलपमेंट हो जाती है जाइगोट की, तो उसके बाद इसमें तीन पार्ट्स नज़र आते हैं। बेसल पार्ट इसका होता है फुट, मैसिव फुट ये बनाता है। उसके बाद इलोंगेटेड सीटा बनाता है, लॉन्ग सीटा, और सबसे ऊपर ये बनाता है पियर शेप्ड कैप्सूल। ठीक है, ये आप देख सकते हैं कि ये इसका गैमेटोफाइट है। ये फीमेल ब्रांच में यहाँ पर वेंट आर्चिगोनियम था, आर्चिगोनियम के वेंटर में फर्टिलाइजेशन हुई, जाइगोट बना। जाइगोट की डिवीजन से हम क्या कहते हैं कि ये स्पोरोफाइट या स्पोरोगोनियम बनेगा। ठीक है, स्पोरोगोनियम के तीन पार्ट्स हैं। बेसल पार्ट जो है उसका यहाँ जो मौजूद होता है in the base of female branch वो कहलाता है फुट। फुट के ऊपर ये इलोंगेटेड सा जो है ये लॉन्ग क्या है, ये है सिटा, और सिटा के ऊपर जो है ये ये कहलाता है कैप्सूल। कैप्सूल की ऊपर टिप पे आप देख रहे हैं ये कैलिप्ट्रा है। Capsule is pear shaped, highly organised, spore producing structure. Capsule के अंदर ही स्पोर्स बनते हैं। The young capsule is green but later it becomes dark brown. Young stage पे ये ग्रीन होता है, बाद में ये डार्क ब्राउन कलर का हो जाता है। The apical part of the capsule is covered with remains of ruptured calyptra. Calyptra हमने कहा था कि जाइगोट के अराउंड ये लेयर बनती है, प्रोटेक्टिव लेयर। बाद में हमने कहा कि स्पोरोगोनियम को भी ये कवर करती है। तो ये कैलिप्ट्रा जो है ये एपिकल पार्ट पे मौजूद होता है कैप्सूल के। The capsule has considerable differentiation of tissues. अब ये इसका जो कैप्सूल है उसमें बहुत ज़्यादा डिफ्रेंसिएशन होती है टिश्यूज़ की। इसको हम आगे देखेंगे। ये आप देख रहे हैं कि फुट, सीटा और कैप्सूल। सिर्फ इस कैप्सूल को अगर हम देखें तो ये कैप्सूल का स्ट्रक्चर है पूरा। ठीक है, अब इसमें आप देख सकते हैं कि इसके बेसल पार्ट पे पहले पहले तो सीटा दिखाया गया, सीटा के ऊपर ये कैप्सूल होता है ना, ये सीटा के ऊपर ये सारा ऊपर कैप्सूल है। कैप्सूल जो है ये तीन पार्ट्स में डिवाइडेड होता है। जो इसका लोअर पार्ट है वो कहलाता है एपोफाइसिस। एपोफाइसिस के बाद होता है थीसा, और थीसा के बाद थीसा में ये सारे आ जाते हैं टिश्यूज़, और उसके बाद होता है ऑपरक्यूलम। इन तीनों पार्ट्स को हम डिस्कस करेंगे। सबसे जो बेसल पार्ट है कैप्सूल का वो कहलाता है एपोफाइसिस। एपोफाइसिस को अगर हम देखें तो ये सीटा के ऊपर से लेकर यहाँ तक जो पार्ट है ये एपोफाइसिस में आ जाता है। तो एपोफाइसिस की सबसे बाहर जो है एपिडर्मल लेयर होती है, ठीक है। फिर उसके बाद आप देख रहे हैं ये एपिडर्मिस के जो लेयर है उसमें बीच बीच में कहीं कहीं आपको स्टोमेटा भी नज़र आ रहे हैं, स्टोमेटल ओपनिंग है। फिर एपिडर्मिस के अंदर ये सेल्स देखें, ये आपको जो राउंडेड ग्लोबोज से सेल्स नज़र आ रही हैं ये स्पॉन्जी सेल्स कहलाते हैं। ये फोटोसिंथेटिक है सेल्स। जो सेल्स फोटोसिंथेटिक होते हैं उन सेल्स के अंदर ये डॉट दिखाए गए हैं। आप देखें जिन सेल्स के अंदर भी ये डॉट्स दिखाए गए हैं ये शो करते हैं क्लोरोफिल पिगमेंट को, मींस ये सेल्स जो हैं ये फोटोसिंथेटिक है जहाँ पर भी डॉट्स दिखाए गए हैं। तो ये एपिडर्मिस और उसके अंदर के जो सेल्स हैं ये पेरेन्काइमेटस सेल्स होते हैं और ये स्पॉन्जी सेल्स बनाते हैं, फोटोसिंथेटिक ये सेल्स हैं ये सारे। उसके बाद सेंटर में देखें तो ये सेंटर वाला जो इसका हिस्सा है ये कुछ इलोंगेटेड स्ट्रैंड बना रहे हैं, इलोंगेटेड सेल्स इसके बना रहे हैं, ठीक है। और ये जो इलोंगेटेड सेल्स हैं ये कंडक्शन भी करते हैं, ट्रांसपोर्ट करते हैं। एपोफाइसिस के बाद जो इसका ऊपर वाला पार्ट है वो कहलाता है थीसा, जो कि सेंट्रल पार्ट है। एपोफाइसिस, थीसा एंड ओपरक्यूलम, बीच में ये जो थीसा है it is the central part. और इसमें हम देखें कि इसमें जो डिफ्रेंसिएशन है टिश्यूज़ की किस तरह से, कि इसमें जो सेंट्रल कॉलम है वो है कॉल्यूमेला का। इसमें आप देखें यहाँ तक हमने कहा कि ये क्या है, नीचे वाला हिस्सा जो है ये इसका एपोफाइसिस है। अब यहाँ से ये ऊपर यहाँ तक ये क्या कहलाता है, ये थीसा कहलाता है, ठीक है। अब इस थीसा के बिल्कुल सेंटर में देखें, सेंटर के जो सेल्स हैं ये कॉल्यूमेला कहलाते हैं, ठीक है। ये कॉल्यूमेला के सेल्स हैं, कंडक्शन वगैरह ये करते हैं। उसके बाहर आप देखें तो ये जो सेल्स हैं आपको नज़र आ रहे हैं थोड़े इस तरह से बैरल शेप्ड हैं। ये बैरल शेप्ड ये होते हैं कि ये दरमियान से थोड़े से वाइड होते हैं और अपनी एंड्स पे थोड़े से नैरो होते हैं। तो ये पूरी एक रो सी नज़र आ रही है आपको बैरल शेप्ड सेल्स की। बीच वाले तो हमने कहा कॉल्यूमेला के सेल्स हैं और इसकी दोनों तरफ जो है इस तरह के ये बैरल शेप्ड सेल्स होते हैं, इस तरफ भी और इस तरफ भी, ये कहलाते हैं स्पोर मदर सेल्स, ठीक है। हर एक स्पोर मदर सेल में जो है फिर मियोसिस होती है और मियोसिस से ये बनाते हैं स्पोर्स। यहाँ पर आप दूसरी तरफ दिखाया गया कि ये फिर इस तरह से स्पोर्स बना लेते हैं अपने अंदर।
कॉल्यूमेला हो गया सेंटर में, उसके बाहर स्पोर मदर सेल्स हो गए जो कि बैरल शेप्ड हैं, और उसके बाहर आप देखें तो ये आपको कुछ स्पेसेस नज़र आ रही हैं। ये स्पेस है, स्पोर सैक कहलाते हैं ये, ठीक है। ये जो स्पेसेस हैं ये स्पोर सैक कहलाती हैं, एयर स्पेसेस कहलाती हैं, ठीक है। अब ये जो स्पेसेस हैं, इन स्पेसेस में आप देखें कहीं कहीं पर कुछ सेल्स हैं, इस तरह से आपको स्ट्रैंड्स नज़र आ रहे हैं जो कि कनेक्ट कर रहे हैं ये स्पोर मदर सेल्स की वॉल को with with the end of this capsule wall, ठीक है। ये क्या कहलाते हैं? ये कहलाते हैं ट्रेबिकुलाई। ये भी ट्रेबिकुलाई हैं, ये भी, ये भी, ठीक है। ये ट्रेबिकुलाई क्या करते हैं? कैप्सूल वॉल को कनेक्ट कर रहे हैं with the wall of spore mother cell. The wall of the theca consist of epidermis, hypodermis and two cells thick photosynthetic spongy layer. उसके अलावा इसके बाहर फिर देखें, ट्रेबिकुलाई के बाहर देखें तो इसमें सबसे बाहर जो है ये एपिडर्मिस की लेयर है, उसके बाद हाइपोडर्मिस है, ठीक है, और उसके बाद कुछ स्पॉन्जी सेल्स हैं जो कि फोटोसिंथेटिक हैं। आप ये देख रहे हैं यहाँ पर ये राउंडेड सेल्स दिखाए गए हैं स्पॉन्जी सेल्स, जैसे कि नीचे एपोफाइसिस में थे, इस थीसा में भी कुछ सेल्स इस तरह के ये पाए जाते हैं जो कि फोटोसिंथेटिक सेल्स हैं। फिर इसका जो सबसे ऊपर वाला पार्ट है वो कहलाता है operculum. Operculum is conical cap like terminal region of the capsule. Capsule का टर्मिनल या एपिकल पार्ट है, ये सबसे ऊपर वाला है। It consist of three to four layers of thin walled cells. These cells are covered with epidermis. अब इसमें थ्री टू फोर लेयर्स होती हैं सेल्स की, थिन वॉल्ड सेल्स होते हैं, इनके बाहर एपिडर्मिस भी होती है। अब इस ऑपरक्यूलम में कौन कौन से सेल्स पाए जाते हैं? ऑपरक्यूलम में लेयर्स हैं डिफरेंट सेल्स की। ऑपरक्यूलम के जो नीचे वाले सेल्स हैं वो कहलाते हैं peristome. Peristome is a ring of tooth like segments. It is double. It consist of sixteen long incurved teeth and sixteen thin walled inner segments. ये आप देख सकते हैं कि यहाँ पर कि ये सबसे बाहर वाली जो ये लेयर है इसको तो ऑपरक्यूलम कहते हैं, और उसके नीचे आप देखें कि ये डबल लेयर है, टूथ लाइक अपीयरेंस रखती हैं ये, ठीक है, जैसे ये टीथ हों तो इनको ये पेरिस्टोम सेल्स बनाते हैं, और इसमें इसके जो हैं sixteen long curved seeds sorry teeth होते हैं और sixteen thin walled inner segments, double layered ये होती हैं। The peristome is attached to a ring of thin walled cells. These cells form rim of the capsule. The peristome teeth are hygroscopic, और ये पेरिस्टोम टीथ जो कहलाते हैं पेरिस्टोम के सेल्स, ये हाइग्रोस्कोपिक होते हैं कि ये मॉइस्चर को एब्जॉर्ब करते हैं, ठीक है। और फिर इसके साथ ही ये बनाते हैं रिम। यहाँ पर आप देखें ये वाला पार्ट जो है दिखाया गया है, it is called rim. The region of capsule above the theca consist of four to five layers of epidermal cells. The lower two layers of the cells are thin walled, they form annulus. उसके अलावा आप यहाँ पर देखें यहाँ पर ये जो सेल्स हैं लोअर सेल्स, ये क्या कहलाते हैं? ये एनुलस कहलाते हैं। The degeneration of annulus cells cause dropping off of operculum. अगर ये एनुलस के सेल्स डीजनरेट हो जाएं तो ये ऑपरक्यूलम जो है ये ड्रॉप ऑफ हो जाता है या फिर ये ओपन हो जाता है, जिसकी वजह से फिर स्पोर्स जो हैं वो बाहर आ सकते हैं, क्योंकि स्पोर इस पार्ट में है और इनको डिस्पर्स होने के लिए ये पेरिस्टोम या जो ऑपरक्यूलम है इसका यहाँ से डिस्पर्स होना ज़रूरी है, डिहिस होना, डिहिसेंस इसकी होना ज़रूरी है। Dehiscence of capsule and dispersal of spores. अब कैप्सूल की डिहिसेंस होगी, वो रप्चर होगा तो ही स्पोर्स बाहर आएंगे। After development the capsule starts ripening. Capsule की राइपनिंग होगी, पहले वो ग्रीन कलर का होता है, फिर डार्क ब्राउन कलर का वो हो जाता है। The thin walled operculum cells below the epidermis and at the base of annulus become dry. अब ऑपरक्यूलम के जो सेल्स होते हैं at the base of annulus वो ड्राई होना शुरू हो जाते हैं, श्रिंकिंग होना शुरू हो जाती है उनकी। It loosens the connection between the operculum and the underlying tissue. Finally the operculum is shed, it exposes the peristome. Teeth of the peristome regulate the dispersal of the spore. अब जब इनकी ओपरक्यूलम के सेल्स की श्रिंकेज हो जाती है तो ये श्रिंक हो गए तो ये जो पेरिस्टोम के सेल्स हैं ये एक्सपोज हो जाते हैं और ये रेगुलेट करते हैं स्पोर्स की डिस्पर्सल को। अब स्पोर्स जब शेड ऑफ हो जाते हैं, कैप्सूल के बाहर आते हैं, तो उसके बाद ये जर्मिनेट होते हैं किसी सबस्ट्रेटम के ऊपर जाकर। पहले ये अपने साइज़ को इंक्रीज़ करते हैं। इनकी दो वॉल्स होती हैं स्पोर की, outer wall and inner wall. Outer wall इनकी पहले रप्चर होती है, फिर इनकी इनर वॉल जो है वो ग्रो होती है, ग्रो करके वो जर्म ट्यूब बनाती है। One to two germ tubes ये बनाते हैं। उनमें फिर एक क्रॉस वॉल सेप्टम प्रोड्यूस होता है near the point of emergence, जिसकी वजह से वो स्पोर वाला पार्ट और जर्म ट्यूब आपस में जो कनेक्टेड थे ये ये अलग हो जाते हैं। ठीक है, जर्म ट्यूब स्पोर से अलग हो जाती है। The cell cut off soon develops into branch multicellular filament the protonema. फिर ये जर्म ट्यूब ग्रो करके मल्टीसेलुलर फिलामेंट बना लेती है जिसको प्रोटोनीमा कहते हैं। अब ये जो प्रोटोनीमा है फिर ये जर्मिनेट किस तरह से होता है कि ये दो तरह की ब्रांचेस बनाता है। एक टाइप जो है इसकी ब्रांचेस की वो कहलाती है क्लोरोनीमा, दूसरी राइजाइड्स। क्लोरोनीमा क्या करता है, it grows along the surface of the substratum. Chloronema branch जो है वो सबस्ट्रेटम के साथ साथ ग्रो करती है या फिर ऊपर की तरफ इरेक्ट ग्रो करती है इनटू the air. जो दूसरी ब्रांच होती है राइजाइड, वो राइजाइड्स बनाते हैं लोअर पार्ट पे, और फिर ये राइजाइड्स जो हैं ये सबस्ट्रेटम के अंदर पेनिट्रेट कर जाते हैं। तो क्लोरोनीमा जो ब्रांच है वो एक्सटेंसिवली ग्रो करती है, सबस्ट्रेटम के साथ साथ ग्रो करती है, थोड़ी सी ऊपर की तरफ इरेक्ट भी ग्रो करती है। After twenty days most of the cells of chloronema degenerate, only a few apical cells are left. Twenty days की जर्मिनेशन या ग्रोथ के बाद ये क्लोरोनीमा सेल्स जो हैं डीजनरेट हो जाएंगे, सिर्फ उनके कुछ एपिकल सेल्स जो हैं वो बाकी रह जाते हैं। These cells give rise to another type of filaments. फिर वो सेल्स कुछ और फिलामेंट्स बनाते हैं, वो फिलामेंट्स कहलाते हैं कॉलोनीमा। अब ये जो कॉलोनीमा फिलामेंट्स हैं उनके ऊपर बड्स बनती हैं और वो बड्स फिर बनाती हैं गैमीटोफाइट की ब्रांचेस जिनको गैमीटोफोर कहा जाता है।
यहाँ पर हम लाइफ साइकिल देख लेते हैं। ये डायग्रामेटिक लाइफ साइकिल दिखाया गया है। ये आप देखें कि इसमें जो डोमिनेंट जनरेशन होती है गैमीटोफाइट वो दिखाई गई है। गैमीटोफाइट के ये गैमीटोफोर हैं, उसकी ब्रांचेस कहलाती हैं गैमीटोफोर। ये मेल ब्रांच है, ये फीमेल ब्रांच है। मेल ब्रांच के ऊपर एंथ्रीडियम ग्रो करते हैं, फीमेल के ऊपर आर्चिगोनियम। एंथ्रीडियम से एंथीरोजॉइड जब आते हैं तो वो आर्चिगोनियम के अंदर जाके एग के साथ फर्टिलाइज करते हैं। फर्टिलाइजेशन के बाद ये बना लेते हैं डिप्लाइड जाइगोट। जाइगोट क्योंकि डिप्लाइड हो गया है फर्टिलाइजेशन के बाद, यहाँ पर ये जो स्टेजेस हैं ये हैप्लाइड हैं, गैमीटोफाइट इसका हैप्लाइड होता है। अब यहाँ से स्टेजेस जो हैं डिप्लाइड हो गई हैं। जाइगोट या ओस्पोर जो है ये थिक वॉल्ड हो जाएगा, साइज इंक्रीज करेगा, डिवाइड होके एम्ब्रियो बनाएगा, मज़ीद ये डिवीजन करेगा और फिर इसने बनाना है स्पोरोगोनियम या स्पोरोफाइट। इस तरह से ये डेवलप होगा। स्पोरोफाइट के तीन पार्ट्स, फुट, सिटा एंड कैप्सूल बनेंगे। कैप्सूल का ये हिस्सा दिखाया गया है कि इसमें ये स्पोर प्रोड्यूसिंग पार्ट है, उसमें मियोसिस होती है स्पोर मदर सेल्स में, और फिर मियोसिस के बाद बन जाते हैं स्पोर्स। जब मियोसिस होती है तो स्पोर्स हैप्लाइड हो गए। तो यहाँ से ये दिखाया गया है कि ये स्पोरोफाइट की स्टेजेस हैं, ठीक है, इस जाइगोट से लेकर स्पोर मदर सेल्स तक ये स्पोरोफाइट जनरेशन है जो कि डिप्लाइड है, टू एन दिखाया गया, तमाम के तमाम स्टेजेस डिप्लाइड हैं। और ये स्पोर्स जो बने हैं ये हैप्लाइड हैं, इसको एन शो करेंगे, सिंगल वन एन। ये गैमीटोफाइट यहाँ से स्टार्ट होता है स्पोर्स से। स्पोर्स जो है ये जर्मिनेट करते हैं, जर्म जर्म ट्यूब बनाते हैं, फिर उससे वो डिफरेंट ब्रांचेस बनाने के बाद वो प्रोटोनिमा बनाया और फिर इस तरह से गैमीटोफोर बना लेते हैं। और ये हैप्लाइड स्टेजेस जो हैं ये गैमीटोफाइट की स्टेजेस हैं। फिर इसमें ग्राफिकल लाइफ साइकिल आप देख सकते हैं। Funaria वेजिटेटिवली भी ग्रो करता है और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जब ये करता है तो इसका जो गैमीटोफाइट है मेल और फीमेल ब्रांचेज इसके ऊपर होती हैं। एंथ्रीडियम आर्चिगोनियम बने, एंथ्रीडियम में एंथीरोजाइड, आर्चिगोनियम के अंदर एग, दोनों हैप्लाइड हैं। इनकी फर्टिलाइजेशन या जिसको सिनगैमी कहते हैं फर्टिलाइजेशन होती है। फिर ये बना लेते हैं डिप्लाइड जाइगोट, ठीक है, जाइगोट या फिर ऊओस्पोर कहते हैं। ये जो ऊओस्पोर है ये एम्ब्रियो बनाएगा, जर्मिनेट होके इसने स्पोरोगोनियम या स्पोरोफाइट बनाना है। ये स्पोरोगोनियम जो है इसके अंदर स्पोर मदर सेल्स होते हैं। स्पोर मदर सेल्स में जब मियोसिस होती है, आर डी लिखा हुआ है रिडक्शन डिवीजन, रिडक्शन डिवीजन क्योंकि मियोसिस के बाद इसके स्पोर्स जो हैं ये हैप्लाइड हो जाते हैं, इसलिए इसको रिडक्शन डिवीजन भी कहते हैं मियोसिस को। तो स्पोर्स हैप्लाइड हो जाते हैं, यहाँ तक स्पोर मदर सेल्स तक ये स्पोरोफाइट की स्टेजेस हैं, ठीक है। वो स्पोर्स से स्पोर मदर सेल्स तक ये डिप्लाइड स्टेजेस हैं स्पोरोफाइट की। फिर स्पोर्स जैसे ही बनते हैं ये गैमीटोफाइट की स्टेज स्टार्ट हो जाती है, गैमीटोफाइट जनरेशन। तो स्पोर्स से फिर आगे ये गैमीटोफाइट बनता है Funaria का। तो इसमें अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन होती है इस तरह से। Thank you.